Guys, आज के इस वीडियो में आपकी would से रिलेटेड जितने भी डाउट्स हैं आज वो क्लियर हो जाएगी, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए would के बहुत सारे यूजेस एक साथ लेकर आई हूँ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा ही होगा, बहुत सारे would के यूजेस आज की इस वीडियो में आप सीखने वाले हैं। प्लस थंबनेल के अलावा भी बहुत सारे यूजेस मैं और भी आपको इस वीडियो में सिखाने वाली हूँ। तो वीडियो थोड़ी लेंदी जरूर होगी, लेकिन इस वीडियो में आपको काफी कुछ नया सीखने को मिलेगा, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। तो सबसे पहले हम would के बेसिक चीजों को समझ लेते हैं। would का यूज हम सबसे पहले करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। जब हमारे हिंदी के सेंटेंस ऐसा करेगी, ऐसा करेगा या फिर ऐसा करेंगे। आप शॉर्ट में समझते हैं, जैसे कि अगर आपके हिंदी वाले सेंटेंस में गा गी गा गे, यानी कि गा गे गी अगर आपके हिंदी वाले सेंटेंस में आ रहे हैं तो उसमें आपको would का यूज करना पड़ेगा। अब थोड़ा कंफ्यूजिंग मैंने बात कर दी ना। अब गा गे गी के लिए तो हम विल का यूज करते हैं, ये तो हम लोगों ने टेंस में सीखा है। हम लोगों ने टेंस में तो यही सीखा है कि जिसके भी लास्ट में सेंटेंस में गा गे गी रहेगा उसमें हम विल का यूज करेंगे। तो गाइज आपने बिल्कुल सही पढ़ा है, जिसमें भी गा गे गी आएंगे वो हमारे फ्यूचर वाले सेंटेंस होते हैं, उसमें विल का यूज करते हैं कि वह जाएगा, वह खाएगा, वह सोएगा, वह बैठेगा, वह पढ़ेगा। तो गा गे गी आते हैं यानी कि उसमें विल का यूज करना है क्योंकि हम फ्यूचर की बात करें। लेकिन गा गे गी के लिए हम would का भी यूज करते हैं, सिर्फ विल का ही नहीं बल्कि would का भी यूज हम करते हैं। विल का यूज तो हम फ्यूचर के लिए करते हैं, लेकिन would का यूज हम प्रेजेंट के लिए करेंगे। किसके लिए? प्रेजेंट के लिए करेंगे। would का यूज हम प्रेजेंट के लिए करते हैं, प्लस would का यूज हम पॉसिबिलिटी में भी करते हैं। जैसे कि कोई बात ऐसी होती है जिसकी संभावना रहती है, वो है या नहीं। जैसे कि मैंने आपको बोला कि वो बिजी होगी, मैंने ऐसा कहा कि वो बिजी होगी। अब मुझे पूरा कंफर्म नहीं है कि वो बिजी है ही, मुझे पॉसिबिलिटी है, संभावना है कि हाँ वो बिजी हो सकती है। मैं उसके घर गई थी एक दिन तो वो उस समय बिजी थी, तो हो सकता है कि अभी भी वो बिजी हो सकती है। तो मतलब मुझे पॉसिबिलिटी है, मुझे पक्का यकीन नहीं है, मैं श्योर नहीं हूँ कि वो बिजी है, बस मुझे पॉसिबिलिटी है कि वो बिजी हो सकती है। तो इस वाले सेंटेंस में हमको would का यूज करना होता है। अगर मैं सिंपली बोलूँ ना कि वो बिजी होगी, अगर हम डायरेक्ट बोले वो बिजी होगी, फ्यूचर में वो बिजी होगी, तो हम उसमें विल का यूज करेंगे। उसमें पॉसिबिलिटी आपको शो नहीं करेगा। अगर आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी शो नहीं करा, फ्यूचर की बात करें, तो उसमें आपको आंख बंद करके विल का यूज करना है। लेकिन अगर आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी शो कर रही है और आप प्रेजेंट में बात करें कि होगा होगी, प्रेजेंट में वो बिजी होगी, प्रेजेंट में वो पढ़ता होगा, तो प्रेजेंट में आप किसी पॉसिबिलिटी आपकी सेंटेंस में है तो उसमें आपको would का यूज करना ही पड़ेगा। I hope आपको क्लियर हो गया कि विल का यूज और would का यूज किस तरह के सेंटेंसेस में किया जाता है। would का यूज हम फर्स्ट फॉर्म के साथ तो करेंगे, और एक बात इसमें मैं आपको बता दूं जो आपको बहुत अच्छे से याद रहेगी। जैसा कि अगर आपका पहला सेंटेंस सेंटेंस यानी कि उसने कहा था। अगर पहला सेंटेंस आपका पास्ट में हो और दूसरा सेंटेंस आपका फ्यूचर में हो, देखिए ये पास्ट में है ना, उसने कहा था मतलब पास्ट में कहा था, और ये सेंटेंस फ्यूचर में है, वो लेट आएगा, वो फ्यूचर में है, यानी कि हम फ्यूचर इन पास्ट की बात कर रहे हैं, तो इसमें would का लगाना जरूरी है। अगर आप किसी भी सेंटेंस में पहला सेंटेंस पास्ट का देख ले रहे और उसी से रिलेटेड दूसरा सेंटेंस फ्यूचर का देख रहे हैं, तो उसमें would का ही यूज होगा। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रही हूँ? पहला सेंटेंस अगर आपका पास्ट में हुआ, उसी से रिलेटेड दूसरा जो सेंटेंस है अगर वो फ्यूचर में रहा, तो उसमें आपको would का ही यूज करना है, विल का यूज नहीं होगा। यही कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से क्लियर करनी है। तो इसमें बोला गया उसने कहा था, पास्ट में उसने कहा था, he told that, उसने कहा था, he told that की के लिए दैट, वह लेट आएगा, he would come late, he would come late. Come हमारा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, हम लोगों ने तो पहले देखा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही यूज करना है। तो उसने कहा था कि वह लेट आएगा, he told that he would come late. तो हमारा पहला सेंटेंस पास्ट में हुआ और दूसरा सेंटेंस फ्यूचर में हुआ। फ्यूचर इन पास्ट की हम बात करें तो इसमें would का ही लगाना जरूरी है, विल का कोई काम नहीं है इसमें, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट सेंटेंस, उसने सोचा था, ये भी हमारा पास्ट वाला सेंटेंस है ना, उसने सोचा था मतलब पास्ट में सोचा होगा। उसने सोचा था कि वे भाग जाएंगे, मतलब पुलिस के आते हुए भाग जाएंगे, उन्होंने सोचा था। तो they thought, उसने सोचा, they thought, सोचने का हम लोग थिंक यूज करते हैं, लेकिन हम जब पास्ट में बना रहे हैं तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म यूज करेंगे, क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट का सेंटेंस है, तो इसमें सब्जेक्ट के बाद जस्ट वर्ब का सेकेंड फॉर्म लगता है, इसलिए थिंक का हम लोगों ने थॉट बना दिया। They thought कि दैट वे भाग जाएंगे, they would run away, they would run away. वे के लिए हम दे का यूज किए हैं और would तो हम लोग को लगाना ही पड़ेगा भागने के लिए रन, भागने के लिए run away. They thought that they would come run, उन्होंने सोचा था कि वे भाग जाएंगे। हमने बताया था, पास्ट में हमने बताया था कि हम ये मकान नहीं बेचेंगे। अब मान लो क्या हो गया, आप मकान बेचने वाले थे, बहुत पहले, बहुत पहले, एक महीना पहले आपने बात किया था कि हम मकान बेच देंगे, कोई घर है आपका वो बेच देंगे। अब दूसरे व्यक्ति ने सुना था कि आप मकान बेचने वाले हैं, अब वो एक महीने बाद आके आपको बोल रहा कि आप मकान बेचने वाले थे तो हम खरीदेंगे, तो आप बोल रहे कि हमने ये भी बताया था कि हम मकान नहीं बेचेंगे। मतलब आपने उस समय सिर्फ इतना सोचा ही था, सिर्फ सोचा था कि मकान बेचना है, लेकिन आप बेचेंगे ये श्योर नहीं थे आप कि आपको बेचना ही है, ये आपने नहीं बोला था कि हाँ हम बेचेंगे, आप सोचे थे सिर्फ, आपने सिर्फ सोचा था कि हम मकान बेचेंगे, लेकिन आपने बताया नहीं था। अब एक महीना बाद वो आदमी आके आपको बोल रहा कि आप तो मकान बेचने वाले थे, तो आप बोल रहे हमने बताया था कि हम ये मकान नहीं बेचेंगे।
मतलब सिर्फ सोचा था ना, बोला तो नहीं था। तो अब आप बोल रहे हो कि हमने बताया था कि हम ये मकान नहीं बेचेंगे, we told that, हमने बताया था, we told that हम ये मकान नहीं बेचेंगे, we would not sell the house, we would not sell the house, हम ये मकान नहीं बेचेंगे। तो इस तरह जब आपका पहला सेंटेंस पास्ट में हो और दूसरा वाला सेंटेंस फ्यूचर में हो तो उसमें आपको would का यूज करना है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट तो would के बहुत ही आसान थे, I hope आपको बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। चलिए would के और भी बहुत सारे यूजेस है, वो भी हम देख लेते हैं फटाफट। तो दूसरा यूजेस है हमारा would का यूज हम फिर वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ करेंगे, लेकिन हमारे हिंदी वाला सेंटेंस में ता ते ती आएंगे। जैसे कि मैं वहां जाता, मैं यह खाती, मैं वह पहनती, मैं वहां पढ़ती, मैं यहाँ सोती, ता ते ती आएगा आपके सेंटेंस में, तो आपको would का यूज करना है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। जैसे अगर मैंने कहा मैं तुम्हारे घर जाती, ती आ रहा है ना, मैं तुम्हारे घर जाती लेकिन मैं बीमार थी, मैं बीमार थी तो भाई मैं कैसे जाऊंगी आपके घर, तो मैं बोल रही हूँ मैं तुम्हारे घर जाती, तो इसके लिए हम बनाएंगे I would go to your house, I would go to your house, verb के फर्स्ट फॉर्म का यूज किए would के बाद। देखिए I would go to your house, मैं तुम्हारे घर जाती लेकिन बट मैं बीमार थी, I was sick. तो I would go to your house but I was sick, मैं तुम्हारे घर जाती लेकिन मैं बीमार थी। वह तुमसे कल मिलती, मिलती इसमें भी ती आ रहा है ना, वह तुमसे मिलती लेकिन उसके पास टाइम नहीं था। She would meet you, वह तुमसे मिलती, she would meet you, लेकिन बट उसके पास टाइम नहीं था, she did not have time. उसके बाद आपको जो भी सेंटेंस है, जो भी टेंस के अकॉर्डिंग है, उस वाले सेंटेंस के अकॉर्डिंग आपको सेंटेंस बना देना। अगर पास्ट है तो पास्ट वाले सेंटेंस, अगर प्रेजेंट है तो प्रेजेंट वाले सेंटेंस, लेकिन पहला सेंटेंस अगर आपका ता ते ती आ रहा है तो उसमें आपको would का यूज करना है। ये बात एकदम क्लियर है, ठीक है। आपको would का ही यूज करना है ता ते ती के लिए। जैसे तुम क्या करते, ते आ रहा है ना, तुम क्या करते अगर तुम वहां होते, तुम क्या करते अगर तुम वहां होते। तो पहला सेंटेंस हमारा ता ते ती पे खत्म हो रहा है, हम बोलेंगे व्हाट, क्या, क्या के लिए what would you do, तुम क्या करते अगर, इफ तुम वहां होते, you were there. What would you do if you were there, तुम क्या करते अगर तुम वहां होते। तो जब आपका पहला सेंटेंस ता ते ती पे खत्म हो रहा है तो उसमें आपको वर्ब would के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऐड करना है। तो ये था हमारा would का सेकेंड यूजेस। अब चलिए would के थर्ड यूजेस की तरफ चलते हैं। हमारा would का थर्ड यूजेस है would के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म अगेन, और इसका हिंदी वाला सेंस होगा ता होगा ती होगी। वह कॉलेज जाता होगा, वह पढ़ती होगी, वह इस वक्त खेलती होगी। इस वाले सेंटेंस में आपको would Would के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है। जैसे वह कॉलेज जाता होगा, पॉसिबिलिटी है, श्योर नहीं है हम कि वो कॉलेज जा ही रहा है, पॉसिबिलिटी है इसमें कि वो कॉलेज जाता होगा। He would go to college, he would go to college, वो कॉलेज जाता होगा। रोहन बहुत सारे पैसे खर्च करता होगा, वो अपने मम्मी पापा से बहुत पैसे लेता है, तो वो बहुत पैसे खर्च करता होगा। अब करता है या नहीं आपने कभी देखा नहीं है, आपने रोहन को खर्च करते हुए कभी नहीं देखा है, आपने बस इतना देखा है कि वो अपने पेरेंट्स से बहुत पैसे लेता है, तो उसी से अपने मन में आपने प्रतिक्रिया बना ली कि भाई वो रोहन बहुत सारे पैसे खर्च करता होगा, Rohan would spend a lot of money, Rohan would spend a lot of money, Rohan बहुत सारे पैसे खर्च करता होगा। मुझे लगता है, पॉसिबिलिटी, मुझे लगता है आज बारिश होगी। अब मैं भगवान तो नहीं हूं कि मैं बोल दूंगी आज बारिश होगी तो आज बारिश होगी ही। अब मैं अपनी पॉसिबिलिटी के हिसाब से बता रही हूँ कि बादल घिर चुके हैं आसमान में, शायद बारिश होगी। तो मुझे लगता है, I think कि आज बारिश होगी, it would rain today, I think it would rain today, मुझे लगता है कि आज बारिश होगी। तो हमारा would का थर्ड यूजेस है, would के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ऐड करेंगे जब हमारे हिंदी वाले सेंटेंस ता होगा ती होगी, पॉसिबिलिटी शो कर आपके सेंटेंस में, ठीक है। नेक्स्ट है would का यूज पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए। पोलाइट रिक्वेस्ट यानी कि विनम्र निवेदन के लिए हम would का यूज करेंगे। जैसे क्या आप दरवाजा खोल देंगे, क्या आप वहां बैठ जाएंगे, क्या आप बोलना पसंद करेंगे, कि क्या आप कॉफी लेना पसंद करेंगे। तो आप किसी से पोलाइट रिक्वेस्ट कर रहे हो, विनम्र निवेदन कर रहे हो, तो उसमें आपको would का यूज करना होगा। जैसे देखिए कैसे करेंगे हम, क्या आप दरवाजा खोल देंगे, आप बहुत ही पोलाइट रिक्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप दरवाजा खोल देंगे, इस तरह से आप रिक्वेस्ट कर रहे हो, तो आप बोलोगे would you please open the door, would you please, would you please एक साथ आपको लगाना है। उसके बाद दरवाजा खोल देंगे, open the door, would you please open the door. अगर आपको इस तरह बोलना हो, क्या आप यहाँ पर एक लिखा गया गाइस, लेकिन यहाँ पर आप होगा, ठीक है, कि क्या आप दरवाजा खोल देंगे, तो हम इस तरह से बना सकते हैं, would you mind opening the door. जब आपको would you please का यूज करना होगा तो इसके साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म का यूज कीजिएगा, लेकिन अगर आपको would you mind का यूज करना होगा तो इसमें वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करना होगा। जैसे आप अक्सर बोलते होंगे ऐसे, क्या आप दरवाजा खोल देंगे, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, इस तरह से आप उससे पूछ रहे हो कि क्या आप दरवाजा खोल देंगे, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, तो उस वाले सेंस में आप इंग्लिश में बोल सकते हो would you mind opening the door, या फिर आप इस तरह से भी बोल सकते हो would you please open the door. दोनों का मतलब ही सेम होता है, ठीक है। पोलाइट रिक्वेस्ट के लिए हम दोनों का यूज करते हैं। जैसे क्या आप वहां जाएंगे, आपको बुरा तो नहीं लगेगा, क्या आप वहां जाएंगे, would you please go there, would you please go there, क्या आप वहां जाएंगे।
क्या आप धीरे बोलेंगे? कोई बहुत जोर जोर से हल्ला करते हुए बोल रहा है, चिल्ला चिल्ला के बात कर रहा, तो आप उससे झगड़ा नहीं कर रहे हो, आप उसे विनर पोलाइट रिक्वेस्ट कर रहे हो, क्या आप धीरे बोलेंगे, आपको बुरा तो नहीं लगेगा? तो बोलेंगे would you mind speaking slowly, would you mind speaking slowly, क्या आप धीरे बोलेंगे? तो जब आपको पोलाइट रिक्वेस्ट किसी से करनी हो तो उसमें भी आप would का यूज कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट would के यूजेस है, जब आपके सेंटेंस में चाहेगा चाहेगी वाले सेंटेंस आएंगे तो उसमें आपको would like to का यूज करना है। Would like to, जैसे कि अगर आप हिंदी वाले सेंटेंस ऐसा बोलते हैं ना, मैं आज आपसे मिलना चाहूंगी, मैं आज बहुत देर आपसे बात करना चाहूंगी, क्या आप कॉफी लेना चाहेंगे, क्या आप चाय लेना चाहेंगे, क्या आप मेरे घर जाना चाहेंगे? तो इस वाले सेंटेंस में चाहेगा चाहेगी आएगा, तो उसमें आपको would like to का यूज करना है। और गाइस हम चाहने के लिए वांट का भी यूज करते हैं, ये तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, हम चाहने के लिए वांट का यूज करते हैं, प्लस would like to का भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आज आपसे मिलना चाहूंगी, मैं अपनी इच्छा बता रही हूँ आपको कि मैं आज आपसे मिलना चाहूंगी। I would like to meet you today, I would like to meet you today, मैं आज आपसे मिलना चाहूंगी। मैं वहां बैठना चाहूंगी, अब मुझे वो जगह बहुत पसंद आ रही भाई, तो मैं वहां बैठना चाहूंगी। I would like to sit there, I would like to sit there. क्या आप कॉफी लेना चाहोगे? आप किसी की इच्छा पूछ रहे हो, क्या आप कॉफी लेना चाहोगे? Would you like to have coffee, या फिर would you like to have tea, क्या आप चाय लेना चाहोगे? तो किसी से आप पूछ रहे हो, उसकी इच्छा पूछ रहे हो, तो उसमें भी आप would का यूज कर सकते हैं। मैं वो न्यूज़पेपर लेना चाहूंगी, मुझे न्यूज़पेपर पढ़ना है, मैं वो न्यूज़पेपर लेना चाहूंगी। I would like to have that newspaper, मैं वो न्यूज़पेपर लेना चाहूंगी। तो जब आप किसी की अपनी इच्छा या फिर किसी की इच्छा पूछते हो ना, तो उसमें आपको would like to का यूज करना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा है would के सारे यूजेस तो हम लोगों ने पढ़ लिया, would के एडवांस यूजेस को पढ़ते हैं। जैसे अगर हम would के साथ हैव का यूज कर देते हैं और वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज कर देते हैं, तो उसका हिंदी मीनिंग क्या निकलेगा, उसका सेंस क्या निकलेगा, काम कर लिया होगा या फिर चुका होगा, ठीक है। वह टीवी देख लिया होगा, वह पढ़ाई कर चुका होगा, राम खेल चुका होगा, वह उसे देख लिया होगा, तो देख लिया होगा या फिर चुका होगा वाला सेंटेंस आएगा, तो उसमें would have का यूज आपको वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज करना है, आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी शो कर रहा। आप बोल रहे उन्होंने टीवी देख लिया होगा, आप कंफर्म नहीं है कि उन्होंने टीवी देखा ही है, आप बस बता रहे, अपने हिसाब से बता रहे, आप ऐसा सोच रहे कि उन्होंने टीवी देख लिया होगा, पॉसिबिलिटी आपके सेंटेंस में, तो इसमें आपको would have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना है। याद रखिए, would have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना है। तो उन्होंने टीवी देख लिया होगा, they would have watched TV. वो पढ़ लिया होगा, या फिर वो पढ़ चुका होगा, इस तरह से भी बोल सकते हैं, मतलब पढ़ने का काम कंप्लीट कर चुका होगा, ऐसा आप सोच रहे हैं। अब किया है नहीं किया है उसका ऊपर है, आप देखे नहीं है कि वो पढ़ाई कंप्लीट कर चुका है, आप अपने हिसाब से बता रहे हैं कि मैं एक बार उसके घर गया था तो वो इस वक्त तक अपना पढ़ाई कंप्लीट कर चुका था, तो उसके हिसाब से आप बता रहे हैं कि वह पढ़ाई कर लिया होगा या पढ़ाई कर चुका होगा। He would have studied, he would have studied, वो पढ़ाई कर लिया होगा। वह जा चुका होगा, वह जा चुका होगा, he would have gone, he would have gone. Rahul खेल चुका होगा, इतना टाइम हो गया तो हो सकता है राहुल खेल चुका होगा, Rahul would have played, Rahul would have played. तो जब आपके सेंटेंस में पॉसिबिलिटी शो कर रहा है और आपके हिंदी वाले सेंटेंस है कर लिया होगा कोई काम या फिर कोई काम कर चुका होगा, तो उसमें आपको would have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज करना है। क्लियर? ये क्लियर हो गए would have का यूज वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ कब करना है, हिंदी वाले सेंटेंस कैसे आएंगे, कैसे यूज करना है, वो आप अच्छे से देख लीजिए। आप हो सके तो सारे स्लाइड का स्क्रीनशॉट ले ले, ताकि अगर आपको अभी समझ नहीं आ रही तो आप खुद से जब स्क्रीनशॉट ले लेंगे, फिर स्क्रीनशॉट देख देख कर उसको समझने का, खुद समझने का कोशिश करेंगे ना, तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगी। ठीक है, चलिए इसी तरह के एक सेंटेंस मैं आपको होमवर्क के लिए देती हूँ। सीता पढ़ चुकी होगी। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। आप लोगों ने मुझसे रिक्वेस्ट किया था कि मैम जो भी आप समझाती है एक होमवर्क जरूर दिया करें ताकि हम लोग उसे प्रैक्टिस कर पाए। ये सेंटेंस आप लोगों के लिए प्रैक्टिस के लिए है कि सीता पढ़ चुकी होगी। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। चलिए नेक्स्ट है हमारे would have to. Would have to का यूज हम करेंगे वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। Would have to का यूज किसके साथ करेंगे? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। आपको ज्यादातर ध्यान वर्ब में देना है क्योंकि ज्यादातर स्टूडेंट की दिक्कत वर्ब में हो जाती है। अगर आप वर्ब नहीं जानते तो मैंने वर्ब की वीडियो अपलोड कर रखी है, आप उसे जरूर विजिट कीजिएगा क्योंकि अगर आपने वर्ब सीख लिया तो आप सब सीख सकते हैं। तो would have to का यूज करना है वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ। जब आपके हिंदी वाले सेंटेंस होंगे, काम करना पड़ता होगा या काम करना पड़ जाता। अब मान लो पड़ता होगा और पड़ जाता वाले सेंस देखकर आपको समझ में आ रहा ना कि कैसे सेंटेंसेस होंगे। जैसे आप कोई काम करना नहीं चाहते लेकिन आपको वो काम करना पड़ता होगा या फिर पड़ जाता होगा। जैसे मैंने कहा कि तुम उसे पढ़ना पड़ता होगा, उसे पढ़ाना पड़ता होगा, उसे पढ़ाना पड़ जाता अगर मैं वहां नहीं जाता, उसे ये खाना बनाना पड़ जाता अगर उसकी मम्मी बाहर चली जाती। तो जब आपके सेंटेंस में पड़ता होगा या फिर पड़ जाता अगर आ रहा है तो उसमें आपको would have to का यूज वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ करना है। जैसे उसे काम करना पड़ता होगा, अब उसकी मम्मी जो है बीमार है, अब उसे काम करना पड़ता होगा, अब उसकी मम्मी बीमार रहेगी तो उसे तो काम करना पड़ेगा ना, तो आप अपने सोच के हिसाब से, अब वो काम करती है या नहीं, आपने कभी उसे देखा है? नहीं देखा है, आपने नहीं देखा है कि वह काम करती ही है। आप बस अपने हिसाब से बता रहे हो कि उसे काम करना पड़ता होगा। क्यों? क्योंकि उसकी मम्मी बीमार है, ठीक है, तो उसे काम करना पड़ता होगा। He would have to do work, उसे काम करना पड़ता होगा। He would have to do work. तुम्हें बताना पड़ता होगा। अब तुम एग्जाम में क्या क्या लिखे हो तुम्हारे मम्मी पापा ने पूछेंगे तो तुम्हें बताना पड़ता होगा। अब मेरी मम्मी पापा ने मुझसे पूछा ही नहीं कि मैं एग्जाम में क्या लिखी हूँ क्या नहीं, तो मैंने नहीं बताया, लेकिन तुम्हारे मम्मी पापा तुमसे पूछते हैं तो तुम्हें बताना पड़ता होगा। You would have to tell them, you would have to tell them, तुम्हें बताना पड़ता होगा। उन्हें बोलना पड़ता होगा। They would have to speak. वे बोलना अगर नहीं भी चाहते होंगे तो उन्हें बोलना पड़ता होगा, बिना बोले उनका काम नहीं हो सकता, तो उन्हें बोलना पड़ता होगा। They would have to speak, they would have to speak, उन्हें बोलना पड़ता होगा। तो जब आपके सेंटेंस में कोई काम आपको मजबूरी में करना पड़ता होगा या फिर करना पड़ जाता, तो उसमें आपको would have to के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे would be. Would be का यूज हम करेंगे वर्ब में आईएनजी। वर्ब में आईएनजी यानी कि हमारा हो गया वर्ब का फोर्थ फॉर्म। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में अगर हम आईएनजी ऐड कर देते हैं तो वो बन जाता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। जैसे कि अगर आपका वर्ब का फर्स्ट फॉर्म गो रहा, उसमें अगर आपने आईएनजी उसके साथ ऐड कर दिया तो वो क्या बन जाएगा, गोइंग बन जाएगा ना। तो गोइंग जो है, ये गोइंग है, ये हमारा वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। इसे ही हम वर्ब का फोर्थ फॉर्म कहते हैं, क्योंकि वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी ऐड कर देते हैं तो वो बन जाता है गोइंग और वो हमारा हो जाता है वर्ब का फोर्थ फॉर्म, ठीक है। सारे वर्ब के फोर्थ फॉर्म ऐसे ही बनते हैं, ठीक है। तो आपको would be के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म यूज करना होगा जब आपके हिंदी वाले सेंटेंस होंगे काम कर रहा होगा। अब वर्ब का फोर्थ फॉर्म यहाँ क्यों लगा, कोई तो रीजन होगा ना लगाने का। वर्ब का फोर्थ फॉर्म तभी लगता है जब आपके हिंदी वाले सेंटेंस में कोई काम कंटिन्यू चल रहा होता है। जब आपके हिंदी वाले सेंटेंस में कोई काम कंटिन्यू चल रहा होता है तो उसमें आपको वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाना पड़ता है, ठीक है, यही रूल है। तो हमारा हिंदी वाले सेंटेंस में क्या है, काम कर रहा होगा, मतलब रहा होगा रही होगी वाले सेंटेंस से तो देख के समझ में आ रहा है कि इसमें काम कंटिन्यू चल रहा होगा, इसीलिए हम वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाए हैं, ठीक है। जैसे पापा आ रहे होंगे, पापा आने का काम, पापा का आने का काम कंटिन्यू चल रहा होगा। अब आपको ये नहीं पता कि पापा सच में आ रहे होंगे, आपको पॉसिबिलिटी है कि पापा का ऑफिस से छुट्टी हो गया है तो पापा भी आ रहे होंगे। अब हो सकता है पापा अपने दोस्तों के साथ बाहर घूमने चले गए, ये भी तो हो सकता है, लेकिन आपको नहीं पता, आप अपने हिसाब से बता रहे हो कि पापा आ रहे होंगे, घर आ रहे होंगे, तो हम बोलेंगे पापा would be coming.
पापा would be coming, या फिर आप पापा की जगह फादर भी यूज कर सकते हो, क्योंकि पापा को तो हम फादर भी बोलते हैं। फादर वुड बी कमिंग, तो पापा आ रहे होंगे, ठीक है। राहुल टीवी देख रहा होगा। अब राहुल टीवी देख रहा है, नहीं देख रहा है, मुझे नहीं पता, मैं अपने हिसाब से बता रही हूँ कि राहुल टीवी देख रहा होगा, उसका देखने का काम कंटिन्यू चल रहा होगा, तो बोलेंगे Rahul would be watching TV, Rahul would be watching TV, Rahul TV देख रहा होगा। मम्मी खाना बना रही होगी, टाइमिंग है खाना बनाने का, तो मम्मी खाना बना रही होगी, mummy would be cooking food, या फिर mother would be cooking food, mummy खाना बना रही होगी। वो सो रहा होगा, हमेशा सोता रहता है, वो सो रहा होगा, इस वक्त भी वो सो रहा होगा, he would be sleeping, he would be sleeping, वह सो रहा होगा, he would be sleeping. तो जब आपके सेंटेंस में कोई काम पॉसिबिलिटी तो शो करता है आपके सेंटेंस में, लेकिन अगर आपके हिंदी वाले सेंटेंस काम कर रहा होगा, पॉसिबिलिटी वाली रहा, तो उसमें आपको would be के साथ वर्ब में आईएनजी लगाना होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हमारा would have been के साथ वर्ब में आईएनजी लगेगा। क्यों वर्ब में आईएनजी लगेगा, वर्ब का फोर्थ फॉर्म क्यों लगेगा? क्योंकि इसमें भी काम हो रहा होता, रहा होता, कंटिन्यू काम चल रहा होता। ये कंडीशनल सेंटेंसेस में भी इसका यूज किया जाता है, would का यूज कंडीशनल सेंटेंसेस में भी यूज किया जाता है, ठीक है। जैसे वो पूछ रहा होता, मतलब ऐसे सेंटेंसेस आते हैं ना पास्ट में आप वो कर रहे होते, वो पूछ रहा होता, he would have been asking, he would have been asking, वो पूछ रहा होता, तुम काम कर रहे होते, अगर तुमने नौकरी नहीं छोड़ी होती पास्ट में तो तुम अभी काम कर रहे होते, ऐसे हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है। तो तुम काम कर रहे होते, you would have been working, you would have been working, तुम काम कर रहे होते। वह आ रहा होता, वह आ रहा होता, he would have been coming, वह आ रहा होता, ठीक है। अगर उसके घर में कोई जरूरी काम नहीं होती तो वो इस वक्त मुझसे मिलने आ रहा होता, तो वही वाले सेंटेंस में कि पास्ट में वो काम कर रहा होता, तो उस वाले सेंटेंस को बनाने के लिए आपको would have been का यूज करना है वर्ब के फोर्थ फॉर्म के साथ। वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी ऐड कर देंगे तो हो जाएगा वर्ब का फोर्थ फॉर्म, उसी के साथ आपको would have been का यूज करना है, ठीक है। अब लास्ट हमारा यूजेस है would have had to. Would have had to का यूज हम तब करेंगे जब हमारे हिंदी सेंटेंस होंगे करना पड़ता, पड़ जाता, करना पड़ा होगा, मजबूरी में वो काम करना आपको पड़ा होगा।
जैसे राम को पढ़ाना पड़ा होगा। मान लो आप राम के घर गए, ठीक है। अब राम को आपने देखा कि राम अपने भाई को पढ़ा रहा है। अब आपने देखा कि राम अपने भाइयों को पढ़ा रहा है, तो आपने अपने मन में ये प्रतिक्रिया बनाई कि शायद राम के जो भाई बहन है उसको पढ़ाने के लिए जो टीचर आते हैं वो आज नहीं आए होंगे, इसीलिए राम को पढ़ाना पड़ा होगा। आपने अपने हिसाब से सोच के बताया। अब राम पढ़ाता होगा हमेशा या नहीं, ये आपने नहीं सोचा। आपने सिर्फ इतना सोचा कि राम के जो भाइयों को जो टीचर पढ़ाने आते हैं वो आज नहीं आए, इसीलिए राम को पढ़ाना पड़ा होगा। Ram would have had to teach. तो इसका सेंस आपको इसी तरह निकालना है, ठीक है। जब आपको हिंदी वाले सेंटेंस, अब मैं नहीं बोल रही हूँ कि आप जबरदस्ती निकाल लो सेंटेंस, नहीं, आप बोल रहे हो जो सेंटेंस, वो सेंटेंस को आप समझने की कोशिश करो कि आप क्या सेंटेंस बोलने की कोशिश कर रहे हैं। आप अगर सेंटेंस को समझ लिए कि आप क्या बोलने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप इसका यूज करके आराम से अपने सेंटेंसेस को कंप्लीट कर सकते हैं, क्योंकि कोई मुश्किल ही नहीं है सेंटेंस बनाने के लिए। सिर्फ आपको हिंदी वाले सेंटेंस को समझना आना चाहिए। अगर आप हिंदी वाले सेंटेंस को समझ गए तो आप बहुत ईजिली ट्रांसलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो राम को पढ़ाना पड़ा होगा, Ram would have had to teach. तुम्हें वहां जाना पड़ा होगा, तुम्हें वहां जाना पड़ा होगा। मान लो तुम्हारे भाई जाने वाले थे लेकिन तुम्हारे भाई नहीं गए, तो तुम्हें जाना पड़ा होगा। You would have had to go there, you would have had to go there. उसे स्कूल जाना पड़ा होगा, उसे स्कूल जाना पड़ा होगा। He would have had to go to school, he would have had to go to school. मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता, अगर तुम मेरी मदद नहीं करते तो मुझे ऑफिस जाना पड़ जाता। I would have had to go to office today. मुझे आज ऑफिस जाना पड़ जाता। I would have had to go to office today. तो जब आपको हिंदी वाले सेंटेंस में करना पड़ता, पड़ जाता या करना पड़ा होगा ऐसे आएंगे, तो उसमें आपको would have had to का यूज करना है प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ, ठीक है। इसका यूज आप वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के साथ करेंगे जब आपके हिंदी वाले सेंटेंस करना पड़ता, पड़ जाता या करना पड़ा होगा। अब इसी तरह के एक सेंटेंस मैं आपको होमवर्क के लिए देती हूँ। मुझे आज होमवर्क बनाना पड़ जाता, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। अब गाइज वीडियो कैसी लगी, वीडियो को कमेंट में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो जल्दी से कर दे ताकि ऐसी वीडियोस आप तक मिलती रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग।